क्या शारुक खान ने संजलीला भनसाली से फिर से दोस्ती कर ली है अब लगता है सारे जगडे खत्म हो गए हैं और सारी गुस्ताखियां भी माफ हो गई हैं आपको बता दे कि शारुक ने संजलीला भंसाली की फिल्म देवदास के बाद किसी फिल्म में उनके साथ काम नहीं किया लेकिन अब लगता है कि एक बर फिर संजलीला भंसाली के साथ शारुक फिल्मों में काम करने जा रहे हैं साल 2018 में संजलीला भनसाली एक बायोपिक बनाने वाले है आपको बता दे कि ये बायोपिक स्वर्ग्य कवी और लेखक साहिर लुधियानवी की जीवनी पर आधारित होगी इस रोल के लिए पहले इर्फान खान और फवात खान को लेने की चर्चा थी मगर खबरों की माने तो इस किर्दार के लिए बाजी जीत ली है बाजिगर शारुखान ने भनसाली इसी लफ स्टोरी को अपने अंदाज में बड़े परदे पर लाने की जोरो शोरों से तैयारी कर रहे है इस फिल्म के लिए दीपिका से लेकर प्रियंका तक कई नामों की चर्चा चल रही है